Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel education research coaching centre Shamsabad में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आए हैं जिन्होंने अभी अभी बारहवीं पास की है, कक्षा बारह पास किया है, या जो अभी अभी कक्षा ग्यारह पास करके बारहवीं में एडमिशन जिन लोगों ने लिया है, और ऐसे कैंडिडेट जो कि अपना भविष्य, अपना फ्यूचर, अपना लक्ष्य भारत की सेना, भारतीय सेना, चाहे वो थल सेना हो, नौसेना हो या जल सेना हो, मतलब इंडियन आर्मी हो, नेवी हो या एयरफोर्स हो, इसमें इन सभी में से किसी में भी अपना भविष्य, जो कैंडिडेट, जो स्टूडेंट एक ऑफिसर के रूप में अपना भविष्य बनाना चाहते हैं, उनके लिए आज की ये वीडियो बहुत ही अहम, बहुत ही खास है, क्योंकि संघ लोक सेवा आयोग, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने अभी अभी एनडीए की भर्ती का नोटिस जारी कर दिया है। एनडीए नेशनल डिफेंस एकेडमी के फॉर्म भरना शुरू हो गए हैं और लगभग तीन महीने बाद इसका एग्ज़ाम भी होने वाला है। तो आज जो लोग पहले से जिनका लक्ष्य एनडीए का एग्ज़ाम देना है, उनके लिए उनका इंतज़ार ख़त्म हो गया है, और जिनका लक्ष्य नहीं है लेकिन जो भी फॉर्म भरना चाहते हैं, वो सारा आज हम आपके इस, इस वीडियो में वो सारा कुछ बताएंगे कि एनडीए का फॉर्म कैसे फिलअप करना है, कौन लोग इसको फिलअप कर सकते हैं। आज की इस वीडियो को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहले पार्ट में हम आपको बताएंगे कि आपको एनडीए का फॉर्म कैसे फिलअप करना है और क्या-क्या सावधानी उसमें रखना है। दूसरे पार्ट में हम आपको बताएंगे कि एनडीए के फॉर्म भरने के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए पड़ती है, फॉर्म भरने से क्या होता है, एनडीए में पास होने के लिए आपको कितने राउंड का एग्ज़ाम पास करना पड़ता है, इंटरव्यू कैसा होता है, एग्ज़ाम कैसे होता है, और आपको पास होने के बाद कौन सी ग्रेड पे, किस पद पे आपको पोस्टिंग और कैसे मिलती है, वो सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो बने रहिए हमारे साथ, बहुत ध्यान से देखिए सारा वीडियो बिना स्किप किए। तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, संघ लोक सेवा आयोग यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट ओपन है। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए यहाँ पर कॉर्नर पर लिखा न्यू रजिस्ट्रेशन। अगर आपने यूपीएससी का पहले से कभी कोई भी आवेदन, कोई भी एप्लीकेशन फिलअप नहीं किया है तो आपको यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। और अगर आपने इससे पहले कभी भी कोई भी फॉर्म भरा है यूपीएससी की वेबसाइट से, चाहे वो एनडीए का हो, सीडीएस का हो या और कोई भी हो, तो आपको यहाँ पर सीधा सीधा लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको ईमेल आईडी डालनी है अपनी यहाँ पे और सेंड गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। ईमेल आईडी पे ओटीपी आ जाएगी, उसको यहाँ पे डालना है, यहाँ पर कैप्चा फिलअप करना है और लॉगिन कर देना है, तो आपका काम हो जाएगा। और अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन नए हैं, आपने अभी तक कोई भी इस पे यूपीएससी की वेबसाइट पे फॉर्म नहीं भरा है, पहली बार भर रहे हैं, तो आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन, जिसको OTR one time registration भी बोलते हैं, इस पे जाके आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म।
इसको आपको बहुत ही सावधानी से भरना है। मैं आपको एक एक स्टेप यहाँ सारी डिटेल में बता देता हूँ। तो पहला जो है name as per class tenth, तो अपनी क्लास टेंथ की मार्कशीट अपने साथ में रख के बैठिएगा, क्योंकि सारी डिटेल जो है वो क्लास टेंथ की मैट्रिक की मार्कशीट से आपका यहाँ पर फिलअप होगा। जो कुछ उसमें लिखा है वही सारा कुछ आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो पहले सबसे पहले आपको अपना यहाँ पर भरना है नेम। यहाँ पर अपना फुल नेम जो कि आपकी कक्षा दस की मार्कशीट में लिखा हुआ है वैसा का वैसा ही सेम। दूसरे यहाँ पर वेरीफाई नेम में जो यहाँ पर भरा भरोगे आप वही यहाँ पर भरना है सेम का same. Have you ever change name, आपने कभी अपना नाम चेंज किया है या नहीं, तो नाम जनरली कोई चेंज करता नहीं है। अगर किसी ने किया है तो आपको यहाँ पर यस भरना है और फिर जो भी नाम चेंज किया है वो भरना है। अदरवाइज मैक्सिमम लोगों को यहाँ पर नो ही आएगा। यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर। तो ये भी एक खुशी की बात है क्योंकि एनडीए जो है पहले सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए होती थी, लेकिन अभी फीमेल कैंडिडेट भी इसको फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको वेरीफाई जेंडर फिर से सिलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ जो कि आपकी दसवीं कक्षा दस की मार्कशीट में जो डेट ऑफ बर्थ लिखी वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। सारा कुछ आपको दसवीं की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही करना है, नहीं तो आपका फॉर्म फिलअप नहीं होगा। जो जो डेट आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे सेम वही वेरीफाई यहाँ पर करना है आपको, वही डेट यहाँ पर भर देनी है। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे फादर्स नेम, तो यहाँ पर फादर्स नेम आपको भरना है, वेरीफाई फादर्स नेम, सारी एंट्री दो दो बार होगी। यहाँ पर फिर से फादर का नाम आपको भरना है, मदर्स नेम माता का नाम भरना है, वेरीफाई मदर्स नेम माता का नाम फिर से भरना है। माइनॉरिटी स्टेटस, अगर आप माइनॉरिटी में आते हैं तो यहाँ पर एस करना है, माइनॉरिटी में नहीं आते तो नो। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर, जो चालू मोबाइल नंबर हो आपका वही भरना है, पुराना या इधर उधर का मोबाइल नंबर नहीं भरना है क्योंकि उस पर कभी भी कोई भी मैसेज आएगा, ओटीपी आएगी। यहाँ पर अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपको भरना है, ये मैंडेटरी फील्ड नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन फील्ड पे स्टार मार्क लगा हुआ है, लेकिन इस पर स्टार नहीं लगा हुआ है। जिस पर स्टार नहीं लगा हुआ है उसे आप छोड़ भी सकते हैं, लेकिन मेरी सलाह है कि आप यहाँ पर अपना अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आपके घर वाला जो भी दूसरा हो वो यहाँ पर फिलअप कर दें। ईमेल आईडी आपकी जो रनिंग में है, क्योंकि उस पर ओटीपी आती है इसलिए ईमेल आईडी जो आपकी खुली हुई हो, जिसका आईडी पासवर्ड आपको अच्छे से याद हो, वो यहाँ पर भरे। अल्टरनेटिव ईमेल आईडी, एक और ईमेल आईडी आप यहाँ पर भर सकते हैं। Class tenth board examination roll number, class tenth में जो आपका रोल नंबर था मार्कशीट में लिखा होगा वो आपकी में अंक सूची में, उसको यहाँ पर फिलअप कर देना है। यहाँ पर दो सिक्योरिटी क्वेश्चन दे रखे हैं क्योंकि कई बार हम अपना पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसे रिकवर करने के लिए ये सिक्योरिटी क्वेश्चन हमको यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप अपना कोई भी अपना पसंद का एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे what is your favourite subject, और यहाँ पर आपका जो भी फेवरेट सब्जेक्ट है उसको यहाँ पर आप डाल देंगे। यहाँ पर दूसरा कोई सा सिलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि what is your childhood name, आपके बचपन का नाम क्या है, तो वो यहाँ पर फिलअप कर देंगे। इनको आपको याद रखना है, क्योंकि अगर आप भविष्य में कभी अपना आईडी पासवर्ड भूल जाते हैं तो इसके द्वारा आप उसे रिकवर कर सकते हैं। इसमें यहाँ पर कैप्चा कोड जो यहाँ पर लिखा हुआ है उसको यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है और यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन दिया है, आप इसको सबमिट कर देंगे। जैसे ही आप सबमिट कर देंगे तो आपका लॉगिन कंप्लीट हो जाएगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपका ओटीआर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन जो लिखा हुआ है इस पर लॉगिन पर जाके क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर ईमेल आईडी से, मोबाइल नंबर से या ओटीआर आईडी से, जो कि आपकी ईमेल आईडी पर भेज दी गई है, उससे आप यहाँ पर अपना फॉर्म यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। इससे पहले जो आपने फॉर्म भरा था उसका एक प्रिंट आउट भी लेके आप अपने पास सुरक्षित भविष्य में काम आने के लिए रख लें। तो यहाँ पर ईमेल आईडी से चाहे तो ईमेल आईडी से लॉगिन कर लें, मोबाइल नंबर से चाहे तो मोबाइल नंबर से आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। ईमेल आईडी कौन सी, जो आपकी आपने अभी यहाँ पर जस्ट पहली वाले स्टेप में भरी थी, तो यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी भर दीजिए और गेट ओटीपी पे आप क्लिक करेंगे तो ईमेल आईडी पे ओटीपी आ जाएगी। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर भर देना है और यहाँ पर जो कैप्चा दे रखा है उस कैप्चा कोड को यहाँ पर एज it is डाल देना है और फिर आपको लॉगिन पे सबमिट कर देना है। तो मैं ये करके दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर मैं अपनी ईमेल आईडी डाल देता हूँ, गेट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। ओटीपी आ, आ जाने से मैं यहाँ पर ओटीपी डाल देता हूँ और लॉगिन कर देता हूँ। लॉगिन करने के बाद आपका जो पेज है वो कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है। यहाँ पर जो ओटीपी आई थी वो ओटीपी मैंने यहाँ पर डाल दी है और यहाँ पर अपना कैप्चा कोड यहाँ पर डाल दिया है। और अब मैं यहाँ पर लॉगिन का बटन दबाऊंगा। हाँ, इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो फॉर्म हमने अभी फर्स्ट स्टेप में भरा है वहाँ से आपको प्रिंट आउट ले लेना है और वहाँ पे जब आप आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पर उस समय आपसे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर वो ओटीपी भेजकर उसको वेरीफाई करता है। तो आप वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर पे ओटीपी लेके उसे वेरीफाई कर दें और ईमेल आईडी पे जो ओटीपी लेकर उसे वेरीफाई करेंगे। उसके बाद यहाँ पर लॉगिन करेंगे, वहाँ पर भी आपको प्रिंट आउट ले लेना है। तो यहाँ पर मैं लॉगिन कर देता हूँ। देखिए ये लॉगिन पेज आपको कुछ इस तरीके से दिखने लग जाएगा। यहाँ पर देखिए आप, तो ये लॉगिन पेज मेरा यहाँ पर आ गया। जो भी डिटेल मैंने यहाँ पर फिलअप की थी वो यहाँ पर आ गई है। अब यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड बना पासवर्ड बनाने के लिए आपको कुछ बातें ध्यान में रखनी पड़ेगी। यहाँ पर लिखा है देखिए, length must not be less than eight character, eight character से छोटा नहीं होना चाहिए।
उसमें contain at least one upper case character, at least one lower character और एक न्यूमेरिक डिजिट और कोई एक स्पेशल कैरेक्टर ये उसमें होना चाहिए। मतलब कुछ इस तरीके का होना चाहिए। मैं जैसे आपको दिखा देता हूँ कि मैं एक कैपिटल लेटर ले लेता हूँ, मान लो राम का मैं आर ए एम लिख देता हूँ, at the rate one two three four five ऐसे मैं लिख देता हूँ। सैम का सैम आपको यहाँ पर डाल देना है। जो भी पासवर्ड आप रखेंगे वो वैसा का वैसा दो जगह डालना है और यहाँ पर आप सबमिट कर देंगे। तो देखिए ये सबमिट करने के बाद ये हमारा ओपन हो गया वेबसाइट। यहाँ पर आप देखेंगे ये डैशबोर्ड, ये डैशबोर्ड है हमारा। Latest draft, latest notification, application status, application history, view profile और अपडेट एडिट प्रोफाइल। यहाँ पे जाके आप अपनी प्रोफाइल जो आपने बनाई है उसको भी आप एडिट यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पर ओ टी आर नंबर से कर सकते हैं और यहाँ पर एग्जामिनेशन एप्लीकेशन फॉर्म उसको कर सकते हैं। तो इन दोनों को आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। यहाँ से अपनी प्रोफाइल को आप देख सकते हैं, जो भी डिटेल आपने भरी हुई थी। एप्लीकेशन हिस्ट्री आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगी। जो भी अभी तक आपने यूपीएससी की वेबसाइट से फॉर्म भरे होंगे वो यहाँ पर देखेंगे, या जो भरेंगे वो भविष्य में यहाँ पर देखने लगेंगे। एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पर देखेगा आपको। लेटेस्ट नोटिफिकेशन में यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देखिए दो नोटिफिकेशन यहाँ पर देखने लग गए। पहला जो है National Defence Academy and Naval Academy examination NDA का यहाँ पर नोटिस दिखने लगा है और दूसरा सीडीएस का दिखने लगा है। दोनों ही हमारे भारतीय सेना के लिए हैं। बस डिफरेंस इतना है कि एनडीए जो होता है वो ट्वेल्थ बेस पे होता है और सीडीएस जो होता है कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज एग्जामिनेशन वो ग्रेजुएशन बेस पे यहाँ पर होता है। कुछ ज़रूरी जानकारी मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप देखेंगे नोटिफिकेशन आप वेबसाइट पे इस पर दिए हुए हैं और भी मैं डिटेल में अपने सेकंड पार्ट में बता दूंगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। कुछ मोटी जानकारी मैं यहाँ पर दे देता हूँ कि सिर्फ वही लोग एलिजिबल हैं इस फॉर्म को भरने के जिनका कि जन्म जो है सेकेंड जनवरी 2006 से पहले ना हुआ हो और फर्स्ट जनवरी 2009 के बाद जिनका जन्म ना हो, इनके बीच में जिसका जन्म हुआ है वो इसको भर सकते हैं। इसके अलावा जिनका जन्म इनके बाहर पहले या बाद में हुआ है वो इसको फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते। एक और कंडीशन यहाँ पर है कि अनमैरिड होना चाहिए, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है और इसके बीच में जन्म उसका होना चाहिए। तो ये बात आप ध्यान में रखें। तो यहाँ पर देखिए दो पार्ट दिख रहे हैं, भाग एक पंजीकरण, पार्ट वन रजिस्ट्रेशन और पार्ट टू रजिस्ट्रेशन। तो नॉट एक्टिव, इसमें नॉट एक्टिव है, ये जब तक नॉट एक्टिव रहेगा जब तक कि आप पार्ट वन कंप्लीट नहीं कर लेते। तो यहाँ पर मैं पार्ट वन कंप्लीट करके दिखाता हूँ आपको। इसके बाद आप पार्ट टू पे जाएंगे। यहाँ पर update edit O T R one time जो हमने किया है अभी हाल वन टाइम रजिस्ट्रेशन, उसको आपको अपडेट करना है।
या फिर click here for part first के लिए यहाँ पर क्लिक करना है। तो हमने ओ टी आर हमने दो तीन बार चेक कर लिया, वो सही है, उसमें कोई अपडेट हमको नहीं करना है। तो click here for part first, भाग एक के लिए यहाँ क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर बहुत ध्यान से देखते रहिएगा, ये सारी उन्होंने कंडीशन दे रखी है, सब बता रखा है कि इसे कैसे फिलअप करना है, क्या-क्या उनकी जानकारी है, वो सब यहाँ पे दे रखी है। इसको आपको बहुत ध्यान से पढ़ लेना है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर लिखा है, देखिए मैं सहमत हूँ बटन दबाए जाने पर पंजीकरण संख्या आपको प्राप्त हो जाएगी। फ़ोटो के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ देखिए, फोटोग्राफ जेपीजी प्रारूप में होना चाहिए और फाइल डिजिटल आकार 300 केबी से अधिक नहीं होना चाहिए और 20 केबी से कम नहीं होना चाहिए। 20 केबी से बड़ा और 300 केबी से बड़ा नहीं होना चाहिए और 20 केबी से छोटा नहीं होना चाहिए, इसके बीच का। और ये पिक्सल दे रखे हैं, इस बीच में फ़ोटो का साइज़ होना चाहिए, ठीक है। और फ़ोटो का मैं आपको कंडीशन बता देता हूँ कि 10 दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, इसलिए आप बिल्कुल रिसेंट फ़ोटो खिंचवा के और उसी को अपलोड यहाँ पर आप करेंगे। और ध्यान रखें कि जिस कंडीशन में आपने फ़ोटो खिंचवाया है उसी कंडीशन में आपको एग्ज़ाम में भी फ़ोटो, वही फ़ोटो आपको वहाँ पे ले जाना पड़ेगा, वो ध्यान रखिएगा आप। तो यह आप सारी चीज़ें ध्यान से पढ़ पढ़ लेना बहुत अच्छे से। यहाँ पर एज एज रिलैक्सेशन, जन्मतिथि, उन सब के बारे में यहाँ पर दिया गया है। इसे पढ़ने के बाद आप यहाँ पर यस मैं सहमत हूँ, ये मैंने पढ़ लिया है, इस पर जाके आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फिर से आपकी सारी जानकारी जो भी हमने पहले भरी है वो यहाँ पर मिल जाएगी। कुछ चीज़ें हमको यहाँ पर भरनी पड़ेंगी, वो देख लीजिए। जैसे कि यहाँ पर नाम हमने पहले से भरा था, आ गया है। जेंडर हमारा आ गया, डेट ऑफ बर्थ आ गया। डेट ऑफ बर्थ मैंने बताई थी कि इतने से इतने के बीच होने चाहिए, सिर्फ वही लोग फॉर्म भर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर यू आर नॉट एलिजिबल करके एक एरर मैसेज आ जाएगा, आप फॉर्म नहीं भर सकते, ठीक है। यहाँ पर नेशनलिटी आपको भरनी है, इंडियन है, भारतीय है, मैरिटल स्टेटस अनमैरिड है, जिनकी शादी हो चुकी है वो भी इस फॉर्म को नहीं भर सकते। कम्युनिटी समुदाय में आपको जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी कैटेगरी है आपको वो सिलेक्ट कर लेनी है। शैक्षणिक योग्यता में यहाँ पर आपको देखिए बहुत ध्यान से यहाँ पर आप देख लेना, चार ऑप्शन दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है ट्वेल्थ पास है, देखिए pass twelfth class of tenth plus two pattern, ten plus two से आपने ट्वेल्थ क्लास पास की है या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई सा एग्ज़ाम दिया है, पर आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ नहीं है। ट्वेल्थ में आपका सब्जेक्ट जो है वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ नहीं है, तो आपको ये वाला सिलेक्ट कर लेना है। और अगर आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ है तो आपको इसको सिलेक्ट, दूसरे को सिलेक्ट करना है। और तीसरे में आपको ये ऊपर के दो जो दिए हैं वो उनके लिए हैं जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर ली है और एक में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है, एक में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ नहीं है। और दूसरा जो है वो उनके लिए है जिन्होंने ट्वेल्थ पास अभी की नहीं है, ट्वेल्थ रनिंग है, ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं, उनके लिए है। तो ये तीसरा जो है जो ट्वेल्थ पढ़ रहा है वो, पर उसके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ सब्जेक्ट नहीं है, वो तीसरा वाला सेलेक्ट करेगा। और चौथा जो दिया है वो है कि जो ट्वेल्थ रनिंग है, ट्वेल्थ में पढ़ रहा है और उसके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों सब्जेक्ट हैं, वो इसको चौथे वाले को सिलेक्ट करेंगे। तो जो भी आपका है वो बहुत ध्यान से यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको एड्रेस अपना फिलअप करना है। एड्रेस प्रूफ आप देख लीजिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी आप यूज़ करेंगे आईडी कार्ड के रूप में और एड्रेस प्रूफ के रूप में, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपना सारा कुछ डिटेल एड्रेस भर देंगे। लाइन वन, लाइन टू सारा मैंडेटरी है, लाइन थ्री को आप छोड़ सकते हैं खाली। स्टेट आपको भर देना है अपना जो भी है। मैंने जैसे मान लो यहाँ पर अपना भर दिया मध्य प्रदेश है तो यहाँ पर मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लिया। अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट यहाँ से कर लेंगे आप। पिन कोड भर देना है और फ़ोन नंबर कोड के साथ अगर आपके पास है कोई लैंडलाइन नंबर तो वो आप यहाँ पर भर सकते हैं। यहाँ पर भरने के बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे तो आपका अगला यहाँ पर आएगा पेमेंट का ऑप्शन। ये देखिए यहाँ पर पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। पेमेंट के बहुत सारे ऑप्शन वहाँ पे दे रखे हैं, आप फ़ोनपे से, यूपीआई से या नेट बैंकिंग से अपना भुगतान इसका कर सकते हैं। जब तक आप भुगतान नहीं करेंगे आपका एप्लीकेशन सबमिट नहीं होगा। इसके बाद आपको भुगतान करने के बाद तीसरा आप यहाँ पर देखेंगे फ़ोटोग्राफ व हस्ताक्षर। फ़ोटोग्राफ के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ क्या साइज़ होना चाहिए, सारा कुछ यहाँ पर लिखा है। ये डॉक्यूमेंट की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप चाहें तो वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड करके और बड़े आराम से पढ़ सकते हैं, पढ़ ज़रूर लीजिएगा। तो फ़ोटोग्राफ आपको रिसेंट दस दिन पुराना नहीं होना चाहिए, उस पर नाम, आपका नाम और फ़ोटो जिस तारीख को खिंचवाया है आपने उस वो तारीख उसमें डली होनी चाहिए। तो कोशिश करें आप कि जिस दिन फॉर्म भरें उसी उसी डेट का हो या उसके एक आध दो दिन पहले का हो, ज़्यादा पुराना फ़ोटो ना हो और उसकी कम से कम छः कॉपी आप बनवा के रखिएगा जो कि आपके फ्यूचर में काम में आएंगी। ठीक है, इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे केंद्र चयन, इसमें आपको एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ कर लेना है। चार या छः सेंटरों को वो प्रायोरिटी बेस पे आप अपने जो भी निकटतम सेंटर जो भी आपको सुविधाजनक लगे उसको आपको यहाँ पर चयन कर लेना है और घोषणा सहमति करना है और इसको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट कर देंगे तो आपके पास पूरी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। उसको कंफर्म करने के बाद उसका प्रिंट आउट लेके आप रख लेंगे। तो ये सारी जानकारी थी कि आपको एनडीए का फॉर्म किस तरीके से भरना है, सारा कुछ मैंने यहाँ पर बता दिया है आपको। फिर भी कोई भी समस्या आपको जाती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं।
फ़ोन नंबर पे आप हमें कॉल करके भी पूछ सकते हैं, हम आप, आपकी हर संभव मदद करने का प्रयास करेंगे। और शमशाबाद वाले वासियों से मेरा मेरी अपील है कि आपके यहाँ पर हमने जो कोचिंग ओपन करी है, जो centre education coaching research centre जो ओपन हुआ है, वो आज के आधुनिक ज़माने की सारी सुविधाओं से लैस है। सारे एडमिशन चालू है, एनडीए की प्रिपरेशन भी यहाँ पर चालू है। एनडीए की प्रिपरेशन हम कक्षा नौवीं से लेकर शुरू कर देते हैं, तो कक्षा नौ, कक्षा दस, कक्षा ग्यारह और कक्षा बारह में आते आते हमारा स्टूडेंट एनडीए को आराम से क्रैक कर सकता है। तो आप ज़्यादा इंक्वायरी के लिए आप हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं या हमारे सेंटर पर विजिट कर सकते हैं। कोचिंग मोड ऑफलाइन ऑनलाइन सारे कुछ सुविधा उपलब्ध है। बहुत अच्छे विशेष टीचर वहाँ पे उपलब्ध हैं, डिजिटल पैनल, डिजिटल बोर्ड, सर्व सुविधा। तो आप जब भी चाहें विजिट कर सकते हैं। और अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि एनडीए के बारे में क्या-क्या जानना आपको ज़रूरी है, एनडीए से किस पोस्ट पे जाते हैं, कौन सी पोस्ट मिलती है, एनडीए का एग्ज़ाम पास कैसे करते हैं, कितने चरणों में एग्ज़ाम होता है, जीडी क्या है, ग्रुप डिस्कशन क्या होता है, रिटन एग्ज़ाम क्या होता है, एसएसबी इंटरव्यू क्या होता है, और इन सबको पास करने के बाद मेरिट कैसे बनती है, और उसके बाद हमको एनडीए नेशनल डिफेंस एकेडमी, जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है एकेडमी, तो वहाँ पर चार साल की एजुकेशन और ट्रेनिंग हमको दी जाती है। तो उसके लिए कैसे तैयारी करना है वो सारा कुछ हम आपको बताएंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ, बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके जस्ट अभी आपको हम दूसरी वीडियो प्रोवाइड कर देंगे, आप जाके उस वीडियो को ज़रूर देख लेना ताकि आपको सारी जानकारी वहाँ से प्राप्त हो सके। धन्यवाद, thank you, best of.